डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, जो कि है बोर्ड पेपर की जो आपको कॉपी मिलती है उसको कैसे भरा जाता है। तो एक हमको उत्तर पुस्तिका मिलती है और प्रश्न पत्र मिलता है। तो उत्तर पुस्तिका में बहुत सारी जो खाली स्थान होते हैं, एंट्रीज होती हैं जो हमको कंप्लीट करनी होती हैं, तो उन एंट्रीज को कैसे हम सही सही भरें, इस संबंध में मैंने एक फॉर्मेट के द्वारा आपको समझाने का प्रयास किया है। इसके अलावा और भी बहुत सारे प्रश्न हैं जो छात्र छात्राओं के मन में रहते हैं, विशेषकर जो प्रथम वर्ष में प्रवेशित, जो नव प्रवेशित छात्र छात्राएं हैं, इसके अलावा जो लेटरल एंट्री के माध्यम से सीधे द्वितीय वर्ष में प्रवेशित छात्र छात्राएं हैं, उनके मन में विशेष रूप से ये जिज्ञासा है कि कॉपी आखिर कैसे आती है, कैसे हम उसको भरना है, सही तरीका लिखने का क्या है। इसके अलावा उनके माइंड में रहता है कि कॉपी प्लेन होती है कि लाइनिंग वाली होती है, कुल कितने पेज होते हैं कॉपी में, बी कॉपी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, उत्तर लिखने का सही तरीका क्या है, कैसे हम प्रश्न उत्तर लिख रहे हैं, उसकी संख्या वगैरह कैसे लिखें। और छात्रों द्वारा कुछ ऐसी गलतियां की जाती हैं सामान, जिनकी वजह से कई बार छात्र छात्राओं का रिजल्ट तक रुक जाता है। तो उन बातों, उन जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो ये आज का ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो सभी लोग इसको ज़रूर लास्ट तक देखिए और अच्छे से प्रत्येक बात को समझने का प्रयास कीजिए। तो ये बच्चों एक फॉर्मेट है जो मैंने बनाया है इसको समझाने के लिए आप लोगों को। कॉपी कुछ इसी तरीके से मिलती है, इसमें लिखा होता है आ अपना, आ मतलब मेन कॉपी, जो ए कॉपी जिसको हम बोलते थे, पहले बी कॉपी चला करती थी। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि अब सिर्फ एक कॉपी मिलती है, मुख्य कॉपी आ कॉपी जिसको बोलते हैं। बी कॉपी अब नहीं मिलती है, पहले मिला करती थी, नंबर ऑफ पेजेस जब कम होते थे, अब वो सिस्टम बंद हो गया है, एक ही मुख्य कॉपी मिलेगी, उसमें जो पेजेस हैं आपको उन्हीं का यूज़ करना है, पूरे उसका उत्तर देने में अलग से आपको कोई भी बी कॉपी नहीं मिलेगी। तो बच्चों यहाँ पर एक ये उत्तर पुस्तिका है, तो यहाँ पर देखिए उत्तर पुस्तिका का एक क्रमांक रहता है। उत्तर पुस्तिका का क्रमांक देखिए ये यहाँ होगा, उत्तर पुस्तिका क्रमांक को एक क्रमांक यहाँ लिखा होगा। तो ये जैसे मैंने लिख दिया one two three four five six seven एक उदाहरण के लिए, तो उसके सामने या ऊपर या नीचे कहीं पर प्रिंट होगा, तो वो उत्तर पुस्तिका क्रमांक कहलाता है। तो ये आपको ज़रूरत पड़ती है, कुछ आपको शीट्स मिलेंगी साइन करने के लिए, तो वहाँ पर आपको उत्तर पुस्तिका क्रमांक भरना पड़ता है। तो ये उत्तर पुस्तिका क्रमांक सही सही देखकर ही आप उन शीट्स पर आप भरिए, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है आगे जब कभी रिजल्ट में प्रॉब्लम हो जाती है या कोई भी दिक्कत हो जाती है तो उस समय ये चीज़ें बहुत काम आती हैं। यहाँ पर एक नंबर पर सबसे पहले है पाठ्यक्रम का नाम, खाली जगह होगी, डॉट डॉट करके बना होगा, तो पाठ्यक्रम के नाम में आपको अपनी ब्रांच का नाम लिख देना है। जैसे कोई मैकेनिकल इंजीनियरिंग का छात्र है तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग या हिंदी में यांत्रिक अभियंत्रण लिख सकता है, और ब्रैकेट में जैसे उसका स्पेशलाइजेशन प्रोडक्शन है तो ब्रैकेट में प्रोडक्शन भी उसको लिखना है। अगर आरएसी है तो आरएसी लिखना है। कोई सिविल इंजीनियरिंग का स्टूडेंट्स है तो सिविल इंजीनियरिंग है तो सिविल इंजीनियरिंग बस लिख देंगे। यदि कोई स्पेशलाइजेशन उसकी ईपीसी है मान लीजिए, तो सिविल इंजीनियरिंग लिख करके ब्रैकेट में वो ईपीसी लिख देना है। तो ये अपनी पूरी ब्रांच का नाम अच्छे से लिखना है, जगह कम है तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी आप कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से लिख देना है। दूसरा नंबर पर पॉइंट है कक्षा। कक्षा का मतलब है आप किस वर्ष में हैं और किस सेमेस्टर में हैं। तो सबसे पहले लिख दीजिए सेमेस्टर। तो जैसे कोई फर्स्ट सेमेस्टर में है तो प्रथम सेमेस्टर ऑब्लिक प्रथम वर्ष भी हुआ तो प्रथम वर्ष। तो इसमें से आप देखिए यहाँ ऊपर जो लाइन है वो सेमेस्टर की होगी, नीचे वर्ष की होगी। तो जो भी सेमेस्टर है, मान लीजिए इस बार जो भी सेमेस्टर है तो वो प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठम, छः सेमेस्टर जनरली होते हैं तीन साल वाले जो polytechnic के कोर्स में। तो जिस भी सेमेस्टर में आप हैं उसमें यहाँ टिक भी कर दीजिए और नीचे देखिए वर्ष लिखे हैं तो प्रथम, द्वितीय, तृतीय या अंतिम वर्ष, तो प्रथम द्वितीय होता है और ये अंतिम वर्ष होता है, तो उसमें से तीन साल वाले कोर्स में तो जो भी आपका वर्ष है उसको आप टिक कर दीजिए। अब बच्चों हम आ जाते हैं तीन नंबर पर, जो कि अनुक्रमांक यानी कि रोल नंबर वाला कॉलम है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और इसको सही सही भरना बहुत ज़रूरी होता है। तो रोल नंबर या अनुक्रमांक के लिए आपके पास एडमिट कार्ड होगा, उस एडमिट कार्ड को सामने रखिए। उस एडमिट कार्ड में आपका अनुक्रमांक या रोल नंबर लिखा होगा, तो बिल्कुल सही सही एक एक डिजिट आपको देख करके सही सही भरना है। तो जैसे अंकों में लिख देना है तो one nine seven eight zero nine six five three two four one zero, ये पूरा यहाँ तक आ जाएगा। कई बार क्या होता है, ये जो कॉलम इसमें बने हैं कम पड़ जाते हैं, रोल नंबर ज़्यादा डिजिट का होता है, तो आपको क्या करना है, इस तरह से आगे बढ़ा करके अपना स्वयं के कॉलम बना लेना है और उनमें अपना नंबर या डिजिट जो भी है अंकों में उसको भर देना है। अब बात आती है शब्दों में, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं। वो कहते हैं कि जो शब्दों में लिखना है तो ये इतने करोड़, फिर इतने लाख, उन्नीस करोड़, अठहत्तर लाख, फिर कहेंगे छियानवे हज़ार, पचास, ऐसे लिखना है। तो बच्चों ऐसे नहीं लिखना है, बिल्कुल आपको प्रेशर नहीं लेना है। जो डिजिट है जो अंकों में लिखा है वही को शब्दों में लिखते जाना है। आप ये, ये इंग्लिश में भी कर सकते हैं, आप हिंदी में भी कर सकते हैं। जैसे वन लिखा है तो इसको वन लिख दीजिए, नाइन है तो नाइन लिख दीजिए, सेवन है तो सेवन, एट है तो एट, जीरो है तो जीरो, नाइन है तो नाइन, छः है तो छः, पाँच है तो पाँच, इस तरह से पूरा आप लिखते जाइए और लिख दीजिए जहाँ तक भी जितने भी आपके अंकों में लिखे उन्हीं को शब्दों में आप सीधे सीधे लिख दीजिए। तो ये अगर आप हिंदी में करना चाहें तो वन को आप एक लिख सकते हैं, नाइन को आप नौ, सेवन को सात, एट को आठ, ऐसे हिंदी में भी आप लिख देंगे तो भी उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब बच्चों बात आती है विषय की, चार नंबर पर विषय दिया है, तो विषय में बहुत सारे छात्र छात्राएं अधिकतर ये गलती करते हैं, अपने हिसाब से जो मन आता है लिख देते हैं। जैसे अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट का पेपर है तो हो सकता है लिख दें फिजिक्स या सिर्फ लिख दें भौतिकी, और उसमें ना फर्स्ट लिखें ना हो सकता है अप्लाइड लिखें। तो ऐसा बच्चों नहीं करना है। आपको जब प्रश्न पत्र मिलेगा तो उसमें विषय लिखा रहेगा, तो एज it is अपने प्रश्न पत्र से ही कॉपी करके आप उसको लिख दीजिए। अपने माइंड पर प्रेशर मत डालिए जी कि आपको याद नहीं आ रहा है या आधा अधूरा याद आ रहा है या इंग्लिश में नहीं लिख पा रहे हैं या हिंदी में नहीं समझ पे आ रहे हैं, तो बेटर ये है कि ये जगह खाली छोड़ दीजिए। जब प्रश्न पत्र मिले तो कॉपी करके सीधे उससे यहाँ पर उतार दीजिए।
और प्रश्न पत्र संख्या भी उस प्रश्न पत्र में लिखी होती है 2042, वो कहाँ लिखी होती है वो अभी प्रश्न पत्र दिखाता हूँ, उसको देख करके यहाँ पे इसको भर देना है, गलत इसको नहीं भरना है किसी भी सूरत में, क्योंकि प्रश्न पत्र संख्या बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक ही तरीके का अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट के हो सकता है, पुराना पेपर भी कोई हो तो उसकी जगह अगर आपने प्रश्न पत्र संख्या गलत भर दी है तो उससे आपका कन्फ्यूजन हो सकता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये प्रश्न पत्र है आपके सामने खुला हुआ है। यहाँ देखिए ये सब्जेक्ट का नाम सबसे पहले अंग्रेजी वाला वर्जन होता है, English version, applied physics first ये लिखा है, तो इसको सेम कॉपी करके विषय में जहाँ लिखा था वहाँ पर आपको इसको कॉपी करके लिख देना पूरा अप्लाइड फिजिक्स और डैश लगा के फर्स्ट। कोड नंबर देखिए ये जो लिखा रहता है कोड नंबर 2042, यही प्रश्न पत्र का कोड होता है जो आपको वहाँ पर भरना है। ठीक है बच्चों, तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको ज़रूर याद रखिएगा। कोड नंबर का मतलब ये प्रश्न पत्र का कोड है, तो 2042 है, तो इसको देखिए यहाँ पर ये जो है प्रश्न पत्र संख्या ये यहाँ पर 2042 भरा जाएगा और यहाँ विषय के नाम में देखिए अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट यहाँ इस तरह से भरा जाएगा। उसके बाद देखिए पांच पूरी एंट्रीज हो गई। उसके बाद देखिए लिखा है प्रमाणित किया जाता है कि मैंने उपरोक्त एक से पाँच तक सभी प्रविष्टियों का सत्यापन प्रवेश पत्र से कर लिया है। उसके बाद यहाँ कक्ष निरीक्षक के हस्ताक्षर आते हैं, तो कक्ष निरीक्षक जो आपकी क्लास में ड्यूटी करते हैं टीचर्स लोग, उनको कक्ष निरीक्षक कहते हैं। वो आपको वो भी एक बार चेक कर लेंगे और यहाँ पर साइन करते हैं। कई बार उनको ध्यान भूल जाता है, आधे घंटे बाद भी साइन ना कर पाएँ, उनको याद ना रह पाए, तो आप उनको बुला करके कह सकते हैं कि सर हमारी कॉपी छूट गई है, इसमें साइन कर दीजिए, तो वो इस पर साइन कर देंगे। यदि इस पर उनके साइन नहीं होंगे तो हो सकता है आपकी कॉपी बाद में चेक ना हो, उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे दिनांक का कॉलम है, तो दिनांक आपको भरना है। जैसे पाँच तारीख है, जनवरी है 2022 है, तो पहले दिन लिखना है पाँच तारीख, फिर उसके बाद मंथ जीरो एक, फिर उसके बाद ईयर 2022, ऐसे आपको लिखना है। कमरा नंबर का मतलब है जिस कमरे में आप बैठ करके परीक्षा दे रहे हैं, तो यदि आपको पता है कमरा नंबर तो ठीक है, नहीं पता है तो जो आपके कक्ष निरीक्षक हैं जो ड्यूटी कर रहे हैं सर लोग, उनसे आपको पूछ लेना है कि सर ये कमरा नंबर कौन सा है, तो वो बता देंगे एक दो तीन चार पाँच है, या ड्राइंग हॉल है तो डी एच शॉर्ट में कई बार लिखते हैं, या कई जगह कमरा संख्या में अलग से कुछ एक कोड यूज किया जाता है, जैसे एल एच जीरो वन यानी लेक्चर हॉल जीरो वन, तो एल एच जीरो वन लिखने को कह रहे हैं तो वो लिख दीजिए, एल एच जीरो टू लिखने को कह रहे हैं तो वो लिख दीजिए। तो आप पूछ लीजिए, इसमें गलत मत भरिए, उनसे इस बारे में ज़रूर बात कर लीजिए। अब जो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात हम बात कर लेते हैं परीक्षार्थियों हेतु जो महत्वपूर्ण निर्देश जो आपकी कॉपी में ही लिखे रहते हैं, लेकिन बहुत सारे छात्र छात्राएं क्या करते हैं वो पढ़ते नहीं हैं, उनकी आदत नहीं होती है कोई चीज़ को पढ़ना और उसका पालन भी वो नहीं कर पाते हैं। तो ये निर्देश इस तरह से लिखे रहते हैं, छह निर्देश, तो उनके बारे में हम ज़रूर बात करेंगे। पहला है, आपको प्रश्न पत्र जैसे ही मिले तो ये जांच कर लें कि वही प्रश्न पत्र हल करने के लिए दिया गया है जिसकी आपकी परीक्षा है, जो परीक्षा आप देने के लिए आए हैं।
कई बार क्या होता है कि एक ही तरीके की कन्फ्यूजन में पेपर बांटने के समय कोई और विषय का पेपर आपको दे दिया जाता है और ऐसा कई बार देखा गया है कि लड़का बिना सोचे समझे ना वो देखता है कि विषय क्या लिखा है, कोड उसका क्या है, वो बिना सोचे समझे बस करना शुरू कर देता है। तो कई बार कुछ प्रश्न उसको आते जाते हैं, मिलते रहते हैं, तो वो उनको हल करता है। कई बार पता जब चलता है जब एक घंटे लड़का सॉल्व कर चुका होता है और मिलान किया जाता है तो पता चलता है अरे ये तो इसका पेपर था ही नहीं। तो ऐसा कई बार हो चुका है, हमारे सामने ही इस तरीके का हुआ है। तो आप लोगों को ज़रूर मिलान करना है। गलती से यदि पेपर दे दिया है आपको तो उसको मिलान करिए कि प्रश्न पत्र कोड सही है कि नहीं। और ये इसके अलावा प्रश्न पत्र में जो नाम लिखा है विषय का, उसका ज़रूर आप चेक कर लीजिए कि वही विषय है जिसकी आप परीक्षा देने के लिए आए हैं। अब इसमें बात कर लेते हैं कि इस उत्तर पुस्तिका में कुल कितने पृष्ठ होते हैं। तो इसमें कवर पेज है टोटल 36 पृष्ठ होते हैं। तो यदि 36 पृष्ठ आप काउंट कर लीजिए, आप 36 पृष्ठ से यदि कम हैं आपके, तो उसको आप कक्ष निरीक्षक को सूचित कर दीजिए, तो वो आपको कॉपी को चेंज कर देंगे। उससे कम पृष्ठ नहीं होने चाहिए, क्योंकि एक ही कॉपी मिलती है। यदि आपके पृष्ठ कम होंगे तो आपको लिखने में फिर बाद में असुविधा हो सकती है और उसका फिर बाद में समस्या आएगी बदलने में। तो 36 पृष्ठ होते हैं, इस बात को जरूर याद रख लेना। कवर पेज से तो कवर को आप हटा लीजिए, तो बाकी पेजों में आपको पूरा लिखने का काम आपका रहता है। दूसरे नंबर पर लिखा है कि यदि किसी परीक्षार्थी के पास या उसकी सीट के पास कोई अनाधिकृत सामग्री पाई जाती है तो परिषद के नियमों के अनुसार उसके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाएगी। ये बहुत महत्वपूर्ण है। आसपास देख लीजिए, अपनी जेब पॉकेट चेक कर लीजिए, कोई भी चीज़ ऐसी सामग्री ना हो जिससे आपके खिलाफ कोई कार्रवाई हो सके। तीसरा है, प्रत्येक पन्ने में दोनों ओर लिखना है और रफ कार्य हेतु जो भी पन्ना आपने यूज किया है तो उसको रफ कार्य लिख करके बाद में उसको काट दीजिए। तो जो भी पन्ना रहेगा, मैं आप ये आपको दिखाऊंगा, ब्लैंक पेज बिल्कुल रहता है प्लेन, उसके दोनों साइड लिखना, ये नहीं कि एक साइड आपने लिखा फिर पन्ना पलटा के फिर दाहिने साइड ही लिखा, बाएं को छोड़ दिया, ऐसा नहीं करना है। चौथा है, एक प्रश्न के सभी खंडों के उत्तर एक ही क्रम में दें। अब ये बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि ज़्यादातर छात्र छात्राएं गलती करते हैं। जैसे एक प्रश्न में मान लीजिए तीन खंड हैं, आ बा सा, और उनमें से कोई दो खंड का उत्तर देना है, तो प्रश्नोत्तर संख्या एक में आप उत्तर दें, फिर उसके बाद वहीं पर प्रश्नोत्तर संख्या एक में बा का उत्तर, यानी लगातार एक प्रश्न के आ और बा खंडों के उत्तर एक साथ ही दें, ना कि आ का यहाँ दे दें और फिर सबसे लास्ट में पूरा करने के बाद बा का सबसे लास्ट पेज में। उसमें यही लिखा है कि यदि एक प्रश्न के खंडों के उत्तर अलग अलग प्रश्नों पर दिए गए हैं जिसके कारण उनका मूल्यांकन परीक्षक द्वारा नहीं किया जाता है, तो इसका संपूर्ण उत्तरदायित्व परीक्षार्थी का होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, इसको जरूर याद रखिए। आधा अधूरा बच्चों की बहुत गलत आदत होती है कि कोई खंड यहाँ कर दिया, फिर आधा उसी का खंड मिला करके पीछे कहीं लिख दिया, फिर पांचवें पन्ने में लिख दिया, फिर सबसे लास्ट में याद आ गया दो लाइन लिख दिया। ये बहुत गलत चीज़ है, इसको आपको नहीं करना है।
उसके बाद सब पांचवा है, परीक्षा कक्ष में मोबाइल लाना वर्जित है, आप जानते हैं। और कैलकुलेटर का प्रयोग उन्हीं प्रश्न पत्रों में किया जाए जिन प्रश्न पत्रों में परिषद द्वारा अनुमति प्रदान की गई है। तो कैलकुलेटर किन किन विषयों में अलाउड रहता है आप पता कर लीजिए संस्थान में, और कैलकुलेटर लेके नॉन प्रोग्रामेबल टाइप कैलकुलेटर आपको अलाउड रहता है, उसको दिखवा लीजिए। और जिन जिन प्रश्न पत्रों में अलाउड है वो पूछ कर ही आप परमिशन के साथ उसको ले जा सकते हैं और उसका यूज कर सकते हैं। छठा है, उत्तर पुस्तिका के कवर पृष्ठ के स्तंभ एक से पाँच तक सभी प्रविष्टि पूर्ति परीक्षार्थी द्वारा किया जाना है। उसमें बने होंगे कॉलम आपके, तो उसमें आपको यानी प्रश्न जैसे पाँच प्रश्न है टोटल, तो एक दो तीन चार पाँच लिख दीजिए। और पहले प्रश्न में आपने कौन कौन से खंड किए हैं या जो किए हैं वो आप पहले से भर सकते हैं, तो उसके परीक्षक को नंबर देने में सुविधा होती है। तो ये था प्रश्न पत्र का फॉर्मेट जो मैंने आपको बताया। इसमें विषय लिखा रहता है, कोड नंबर, टाइम लिखा रहता है, मैक्सिमम मार्क्स कितने ये लिखा रहता है। इसमें भी नोट्स लिखे रहते हैं, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए किस प्रश्न में कितने पार्ट्स का उत्तर देना है, कितने दिए गए हैं, उसी हिसाब से आप उत्तर दीजिए। तो पहले अंग्रेजी में रहता है, फिर हिंदी में। तो अंग्रेजी मीडियम वाले अंग्रेजी के हिसाब से दे लें, जो हिंदी मीडियम वाले हैं हिंदी मीडियम के हिसाब से दे लें। लेकिन यदि कोई अंतर दोनों में होता है तो इंग्लिश मीडियम को ही माना जाता है। तो इस चीज़ का ज़रूर विशेष ध्यान रखिए। अब जो कॉपी होती है बिल्कुल प्लेन होती है, उसमें ये लाइनिंग बिल्कुल नहीं होती है जो अभी दिख रही हैं। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, यहाँ पर लाइनिंग इस तरह से बाएँ तरफ एक स्केल जो आपका आता है छोटा वाला, उसको रखिए और लाइन खींच लीजिए पूरी कॉपी में। ये काम आपको पर्याप्त समय आपको दिया रहता है, पंद्रह बीस मिनट पहले कॉपी आपको मिल जाती है, उतना समय रहता है इन एंट्रीज़ को कंप्लीट करने के लिए और ये जो कॉपी है उसमें लाइन खींचने के लिए। तो पूरी प्लेन कॉपी है, तो ये ये पेज है मान लीजिए, तो इसमें ये जो ब्लैक लाइन मैंने डाली हुई है तो ये खींची हुई है, खींच कर मैंने आपको दिखाने के लिए। और ऊपर भी खाली रहती है तो थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए ऊपर भी आपको इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर देना है। तो ये देखिए एक लाइन यहाँ खींच दी, तो ये कॉपी जब मुड़ती है तो वहाँ से पूरा उसमें आप कोई किसी तरीके की दिक्कत चेक करने में नहीं होती है। और कई बार प्रश्न खंड लिखना है तो वो भी आप लिख सकते हैं। अब उसके बाद जो प्रश्नोत्तर हमको लिखने का जो तरीका होता है, तो उसके बाद एक तरीका आपका ये है प्रश्नोत्तर एक, यानी पहला प्रश्न का उत्तर आप लिख रहे हैं और खंड ये ब्रैकेट में ही लिख दिया जाता है आ, तो आप ऐसे लिख दीजिए, या फिर प्रश्नोत्तर एक और खंड यहाँ पर आ लिख दीजिए ऐसे, आ या बा या सा, ये भी आप कर सकते हैं। तो जो आपको उसको अंडरलाइन जरूर कर दीजिए। कहने का मतलब ये है कि जो भी आप उत्तर लिखें, किस प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, वो बड़ा स्पष्ट होना चाहिए, लिखा होना चाहिए, क्लियर दिखे, ताकि परीक्षक को कई बार कुछ बच्चे गलती से क्या करते हैं, प्रश्नोत्तर या संख्या लिखना कि किस प्रश्न का उत्तर है ये, वो भूल जाते हैं जल्दबाजी में और पूरा उत्तर सही लिख देते हैं, लेकिन ये नहीं पता चलता कि पहले प्रश्न का ये कौन से खंड का उत्तर है या पांचवें प्रश्न के कौन से खंड का उत्तर है। तो ये बड़ा उलझन वाला काम होता है। तो कई बार यदि परीक्षक उसमें नंबर नहीं चढ़ाता है तो उससे बच्चों का नुकसान हो जाता है।
अब दूसरा बात यह है कि जैसे आपने प्रश्न उत्तर एक का आ दिया तो दूसरे उसके बाद फिर एक प्रश्न का जब आप उत्तर दे लें तो एक लाइन खींच देना स्केल रख करके। उससे क्या होता है, दोनों में अंतर क्लियर हो जाता है कि हाँ एक प्रश्न आपने था उसका जवाब दे लिया, अब दूसरे प्रश्न का आप उत्तर दे रहे हैं। तो लाइन जरूर खींचिए और क्लियर फिर देखिए उसी खंड का प्रश्न उत्तर एक का ही आपने बा पार्ट किया, तुरंत आप एक, एक का बी पार्ट कर दी कर दीजिए। तो यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट लिख दीजिए, अंडरलाइन कर दीजिए और ब्लैक पेन का यूज़ करिए हेडिंग लिखने के लिए, तो उससे बिल्कुल क्लियर दिखेगा और आपको समझ भी आएगा। तो प्रश्नोत्तर एक का आ, एक ही जगह देखिए क्रम से एक का आ किया, लाइन खींच दी, पहला प्रश्न कंप्लीट हुआ, प्रश्नोत्तर एक का बी आपने कर दिया। तो इस तरह से फिर बी का उत्तर दीजिए, फिर उसमें और पार्ट हैं तो लगातार प्रश्नोत्तर एक का सा सी डी इस तरह से या आ बा सा जो भी लिखा है आप उस तरह से आप उसको करते जाइए। तो ये इससे क्या होगा, बिल्कुल क्लियर और स्पष्टता बनी रहेगी और नंबर चढ़ाने वाले परीक्षक को कोई भी आपको नंबर देने में असुविधा नहीं होगी। अब हम बात कर लेते हैं, जैसे कोई चित्र आप बनाते हैं, ज़्यादातर इंजीनियरिंग में चित्र बनाकर ही किसी चीज़ को समझाना चाहिए, एक्सप्लेन करना चाहिए। तो बच्चे क्या करते हैं, पेंसिल से चित्र बनाते हैं। तो पेंसिल से चित्र बनाना भी चाहिए। मान लीजिए चित्र बनाते समय कोई गलती हो जाती है तो आप उस चित्र को मिटा करके इरेजर से आप फिर से चित्र बना सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है, जब चित्र आपका बन जाए पेंसिल से तो उसको ब्लैक पेन से या डॉट या किसी और स्केच पेन से उसको बोल्ड कर दीजिए। उससे होगा क्या, जो मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम जो आती है चित्र में, जैसे आप कभी आरटीआई से आप अपनी जो कॉपी है, आंसर सीट है, उसकी फ़ोटो कॉपी निकलवाएंगे या स्कैन कॉपी मंगवाएंगे, तो ये जब स्कैन होगी कॉपी, अगर आप पेंसिल से बनाए होंगे तो बिल्कुल उसमें आएगा ही नहीं फ़ोटो कॉपी में, या स्कैन में आएगा ही नहीं। तो जब आपके पास कॉपी पहुंचेगी तो ये आपका ही बनाया हुआ चित्र आपको दिखेगा नहीं, उस जगह बिल्कुल खाली स्थान दिखेगा। तो उससे क्या होगा, जब आप अपनी कॉपी किसी को दिखाएंगे कि देखिए हमारा तो सही लिखा था, नंबर ठीक है, तो उधर तो खाली जगह दिखेगा, तो आरटीआई से कॉपी निकलवाने का भी कोई मकसद आपका पूरा नहीं हो पाएगा। वो कहेंगे इसमें तो कुछ खाली जगह है, पता नहीं सही बनाए थे कि गलत बनाए थे कि कुछ बनाए ही नहीं थे। तो इस चीज़ को ज़रूर याद रखना है, ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। तो इसी तरीके से सबके उत्तर देते जाना है। प्रश्न उत्तर दो से शुरू करना है, आप आशा जो भी पार्ट हैं आप दे सकते हैं, अंडरलाइन करके बढ़िया अच्छे से लिख सकते हैं। अब जो बड़ी महत्वपूर्ण बात आती है, सबसे लास्ट में जब आपका पेपर हो जाए तो रोल नंबर ज़रूर लिख देना है अपना। आपका जो भी रोल नंबर है वो रोल नंबर लिख के यहाँ पर पूरा अच्छे से लिख देना है। अब ये ऐसा क्यों किया जाता है और बहुत सारे बच्चे इसमें गलती क्यों कर देते हैं, इसको समझना ज़रूरी है। कई बार क्या होता है, जो फर्स्ट जो पृष्ठ जो फ्रंट का जो पन्ना होता है पहला वाला, जिसमें सारी एंट्रीज कंप्लीट की थी, बोरे में कॉपी भरते समय, रखते समय या बोरे में कई जगह कॉपियाँ लाई ले जाई जाती हैं, तो वो पन्ना फट जाता है, या उतना जो रोल नंबर वाला हिस्सा है कई बार अलग हो जाता है या फट जाता है या पहचान में नहीं आता, या मान लीजिए किसी लड़के ने रोल नंबर भरा, उसने गलत भर दिया, कोई उसको चेक नहीं कर पाया, तो यहाँ क्या होगा, दोबारा जब लड़का लिख देगा तो यहाँ से उसका रोल नंबर ट्रेस हो जाएगा।
यदि वो पन्ना फट गया, डैमेज हो गया, लड़के ने गलत भर दिया और कहीं उसने रोल नंबर नहीं लिखा, तो ऐसे बच्चों का फिर रिजल्ट रुक जाता है। और रिजल्ट रुकने का फिर वो लंबा वेट करना पड़ता है, फिर कॉपी मिलती है नहीं मिलती है, क्या सोल्यूशन होता है, फिर बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, उसमें लड़के को भी सफ़र करना पड़ता है और बोर्ड में जो काम करने वाले लोग हैं उनको भी दिक्कत आती है ये सब लड़के को ट्रेस करने में कि ये कहाँ का स्टूडेंट है, क्या रोल नंबर है, सही सही कैसे इसके नंबर भरे जाएँ, तो ये सारी चीज़ें भी आती हैं। तो ये आपको बहुत ध्यान रखना है, समझदार बनना है। रोल नंबर बिल्कुल सही सही फ्रंट पेज के साथ लास्ट में एक बार बिल्कुल रोल नंबर सही से देख करके रोल नंबर लिख करके फिर अपनी बात को ख़त्म कर देना है, दी एंड करना है। ये रोल नंबर अच्छे से बड़े बड़े शब्दों में अच्छे से बढ़िया उसको लिख देना है। तो ये थी बच्चों आज की बहुत महत्वपूर्ण बात। इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए और लाइक करिए, दोस्तों के साथ भी शेयर करिए जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं विशेष तौर से या लेटरल एंट्री के माध्यम से सेकेंड ईयर में प्रवेशित हुए हैं, ताकि उनका पूरा ए, ए, उनको नॉलेज हो सके कैसे कॉपी लिखना है, क्या-क्या सावधानी बरतनी है। जो बच्चे पहले से कॉपी लिखते भी रहे हैं सेकेंड ईयर फाइनल ईयर में, तो वो भी इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि वो भी ऐसी बहुत सारी गलतियां करते हैं जो उनको नहीं करना चाहिए और उनके रिजल्ट रुक जाते हैं या उनके नंबर कम आते हैं कॉपी में, या फिर स्क्रूटनी जब वो करते हैं स्क्रूटनी में, तो इसी वजह से, इन्हीं गलतियों की वजह से उनके नंबर कहीं ना कहीं छूट जाते हैं, जो बाद में फिर स्क्रूटनी में ठीक होते हैं, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं छात्र को या छात्रा को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ आप जो मेरे द्वारा जो बताई गई बातें हैं उन पर अमल करेंगे, उन पर ध्यान देंगे, अच्छे से लिखने की आदत डला, डालेंगे। जो टॉपर का जो लिखने का एक तरीका होता है उस तरीके की आदत अपनी बनाएंगे, हैबिट। और हमेशा एक जब आप हैबिट बना लेंगे तो निश्चित तौर पर आपके मार्क्स में, आपकी पर्सनैलिटी में और पूरे जो आपके रिजल्ट में है वो चीज़ आपकी झलकेगी और सामने दिखाई देगी। तो ये था बच्चों आज का महत्वपूर्ण वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके की उपयोगी जानकारी के साथ फिर आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए thank you very much. आपका दिन शुभ हो।